उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के आज वाराणसी दौरे का दूसरा दिन है, जहां आज उप मुख्यमंत्री ने बाबा काशी विश्वनाथ मंदिर के दर्शन किए और इसके बाद मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने प्रियंका गांधी के व्हाट्सएप हैकिंग के मामले में बोलते हुए कहा कि मैं अभी तक 3 को लोगों मानता हूं जो चर्चा में बने रहने के लिए इस तरह के बयानबाजी करते हैं। जिसके बाद उन्होंने कहा कि प्रियंका गांधी में आखिर ऐसा क्या है कि सरकार उनके व्हाट्सएप को हैक करेगी। वे बुरी तरह से यूपी में हारी हुई नेता हैं और उनको ट्विटर पर ही राजनीति करनी आती है।
मैं अभी तक 3 लोगों को मानता था कि वो चर्चा में बने रहने के लिए इस प्रकार की बयानबाजी करते हैं। सरकार का ऐसा कोई प्रयास नहीं। प्रियंका जी ऐसी क्या है जो उनके व्हाट्सएप को हैक करके उनके खिलाफ, वो कांग्रेस की एक हारी हुई उत्तर प्रदेश में बुरी तरीके से नेता हैं और उनको ट्विटर पे राजनीति करनी है। 17 मार्च से यह सारी प्रक्रिया प्रारंभ हुई थी और 19 मार्च को हमारी सरकार ने शपथ लिया था। तो सच नहीं, देखिए प्रक्रिया जिसने प्रारंभ किया, कोई चीज़ जानने समझने में अब जानकारी में आया है तो उसमें एफआईआर भी हुई है, गिरफ्तारी भी हुई है, सीबीआई जांच के आदेश भी हुए हैं। विपक्ष के प्रमाण पत्र हमें नहीं चाहिए। हमारी सरकार ईमानदार है, हमारी सरकार भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ती है और जिसने भी गड़बड़ी किया होगा उसको छोड़ेंगे।